Greetings everyone, मेरा नाम प्रियंका है और आज जो हम स्टोरी पढ़ने जा रहे हैं वो आपकी supplementary book an alien hand से ली गई है और ये chapter 9 है बुक का। इस वीडियो में हम फर्स्ट पार्ट पढ़ेंगे स्टोरी का और इस स्टोरी का टाइटल है tiger in the zoo and the story is written by Ruskin Bond. So हम स्टोरी में ये जानेंगे, हम ये सीखेंगे और हम ये समझेंगे कि अगर कोई पालतू जानवर है उसे तो टेम करना बहुत ही आसान होता है, उसका ध्यान रखना आसान होता है और हम उसे नई नई चीज़ें आसानी से सिखा सकते हैं। लेकिन क्या ये चीज़ें जंगली जानवरों के भी केस में उतनी ही वैलिड होती हैं कि अगर हम कोई Tiger टेम करना चाहते हैं, अगर हम कोई Tiger पालतू बनाना चाहते हैं, तो क्या उसको भी हम एक डॉग के जैसे या फिर एक कैट के जैसे ट्रेन कर सकते हैं? कहानी में ऐसा होता है कि एक फैमिली Tiger को अपना पालतू जानवर बनाने की कोशिश करती है। जब तक कि ये Tiger छोटा रहता है तब तक वो सभी से फ्रेंडली रहता है उस फैमिली में। यहाँ तक कि उस फैमिली ने एक Toto नाम का बंदर पाल रखा था, उससे भी वो बहुत ही फ्रेंडली रहता है। बट जब Tiger बड़ा होने लगता है तो वो चेंज होने लगता है, ओके, वो dangerous होने लगता है। तो इस पॉइंट पे फैमिली डिसाइड करती है कि अब टाइम आ गया है कि इस Tiger को zoo में भेज दिया जाए। तो क्या ये फैमिली Tiger को zoo में भेजती है? अगर भेजती है तो क्या होता है, आइए हम ये सभी जानते हैं। ये स्टोरी ब्रिटिश राज के इंडिया में सेट है। Timothy the tiger cub was discovered by grandfather in the Terai jungle near Dehra. Timothy, जो कि परिवार वालों ने इस Tiger का नाम रखा था Tiger cub, grandfather को वो मिला था तेराई के जंगलों में नियर देहरा, देहरा के पास। One day when grandfather was strolling, strolling means walking, down the forest path at some distance from the rest of the party, he discovered a little tiger about 18 inches long, hiding among the intricate roots of a banyan tree. Intricate means complicated. ये तरह की रूट्स जो होती हैं, जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं, बनियन ट्री जब बहुत ही पुराना हो जाता है तो उसकी रूट्स कुछ ऐसी हो जाती हैं। सो, एक दिन की बात है, grandfather जब अपने ग्रुप के साथ, ग्रुप में भी यहाँ पे वो शिकार खेलने गए थे, तो उस ग्रुप के साथ जब वो जंगल में गए हुए थे और वॉक कर रहे थे ये लोग, तो उन्हें जंगल में एक बनियन ट्री की इंट्रिकेट रूट्स में ये Tiger मिलता है जो कि छुपा हुआ था और इसकी हाइट उस वक्त 18 इंचेस की ही थी।
Okay, so grandfather को ये Tiger कहाँ मिलता है? बनियन ट्री की कॉम्प्लिकेटेड रूट्स में, जहाँ की ये Tiger छुपा हुआ होता है। Grandfather picked him up and brought him home. दादाजी ने उसे उठाया और उसे घर लेके आए। He had the distinction of being the only member of the party to have bagged any game dead or alive. जिस हंटिंग टीम के साथ दादाजी गए हुए थे उस टीम में से किसी को भी कोई भी जानवर नहीं मिला था डेड या अलाइव, बट दादाजी हैड द डिस्टिंक्शन। डिस्टिंक्शन का मतलब होता है excellence that sets someone something apart from others. ऐसा एक्सेलेंस जो किसी भी पर्सन को बाकी के लोगों से डिफरेंट बनाता है। तो दादाजी यहाँ पे डिफरेंट कैसे थे? क्योंकि उन्हें एक अलाइव एनिमल मिला। कौन? The tiger cub. Of being the only member of the family to have bagged any game dead or alive. Game से यहाँ पे मतलब है एनिमल। डेड और अलाइव दादाजी को मिला। दादाजी पहले पर्सन थे, इकलौते पर्सन थे उस ग्रुप के। At first, the tiger cub, who was named Timothy by grandmother, was brought up entirely on milk given to him in a feeding bottle by our cook Mahmood. जब ये Tiger घर पे आया तो हम उसकी जब देखभाल करते थे, उसका नाम दादी जी ने क्या रखा? Timothy रखा। और उसको कंप्लीटली कैसे फीड किया जाता था? एक बॉटल में दूध डाल के हमारा कुक महमूद उसे फीड कराया करता था इनिशियली जब Tiger हमारे घर आया था Timothy. But the milk proved too rich for him and he was put on a diet of raw mutton and cod liver oil to be followed later by a more tempting diet of pigeon and rabbits. But the milk proved too rich for him. But ऐसा लगा कि मिल्क जो है उसके लिए सही नहीं, अ, चल रहा है। And he was put on a diet of raw mutton and cod liver oil. तो फिर हमने उसकी डाइट चेंज कर दी। मिल्क से हम उसे क्या देने लगे? हम उसे रॉ मटन देने लगे। मटन यहाँ पे है मांस। And cod liver oil. Cod liver oil होता है जो फिश का ऑयल होता है, फिश से बनाया जाता है, और हम उसे वो देने लगे। To be followed later by a more tempting, और इसके बाद हम और क्या देते थे उसे? Diet of pigeons and rabbits. Pigeons और रैबिट्स भी Timothy खाने लगा था। Timothy was provided with two companions. Timothy के दो फ्रेंड्स भी बन गए थे फैमिली में। कौन? Toto the monkey, who was bold enough to pull the young tiger by the tail and then climb up the curtains if Timothy lost his temper, and a small mongrel. और mongrel यहाँ पे क्या है? A breed of dogs, puppy found on the road by grandfather. तो Timothy के दो कौन से फ्रेंड बन गए थे फैमिली में? एक तो बन गया था Toto जो कि monkey था, जो बहुत ही बोल्ड था, वो Tiger की पूंछ तक खींच दिया करता था। पर जैसे ही Tiger को गुस्सा आता था, Toto क्या करता था? क्लाइम अप द कर्टन, वो चढ़ जाता था जल्दी से, फटाफट पर्दे पकड़ के ऊपर चढ़ जाता था, उससे डर जाता था। एंड अ स्मॉल मॉन्ग्रल, और दूसरा फ्रेंड कौन था? एक छोटा सा मॉन्ग्रल ब्रीड का dog found on the road by grandfather. और इस डॉग को भी grandfather कहाँ से लाए थे? रोड पे इसे पाए थे, वो रोड पे ये डॉग मिला था grandfather को, तो ये वहीं से इसको लेके आए थे। At first Timothy appeared to be quite afraid of the puppy. शुरू शुरू में Timothy को, उस Tiger को उस puppy से बहुत ही डर लगता था। And darted back with a spring if it came too near. और darted, darted means run suddenly. जैसे ही वो puppy Timothy के पास आता था, वो फटाक से भाग जाता था। कौन? Timothy, डर के मारे। He would make absurd dashes. Absurd का मतलब होता है अनरीजनेबल या इलॉजिकल। कोई भी ऐसा एक्ट जिसका कोई रीज़न नहीं समझ आ रहा हो या उस जिसका कोई लॉजिक नहीं समझ आ रहा हो। तो Timothy क्या किया करता था, वो अनरीजनेबली उस डॉग की तरफ, dashes means an act of running somewhere suddenly and hastily, वो तुरंत डॉग की तरफ भाग के पहुंचता था जब कभी भी वो उस डॉग को देखता था। At it with his large fore paws, अपने बड़े बड़े पंजों की मदद से भाग के पहुंचता था। एंड then रिट्रीट, और फिर तुरंत ही वो क्या करता था, रिट्रीट कर जाता था, मूव बैक कर जाता था to a ridiculously safe distance, एक बहुत ही डिसबिलीविंगली सेफ डिस्टेंस के तरफ, मीन्स अपने आप को बचाने के लिए वो एक सेफ डिस्टेंस की तरफ भाग जाता था। पहले तो वो डॉग की ओर भागता था, फिर तुरंत ही पीछे भाग जाता था। Finally, he allowed the puppy to crawl on his back and rest there. Finally, he allowed the puppy to crawl on his back and rest there. फिर उसने डॉग को कुछ दिनों बाद अलाउ करना शुरू कर दिया। किस लिए? उसकी बैक, उसकी पीठ पे क्रॉल करने के लिए, एंड रेस्ट देयर, और वहाँ पे आराम से बैठ जाने के लिए। किसने? Timothy ने अलाउ कर दिया उस puppy को। One of Timothy's favorite amusements, amusements means enjoyment या फिर entertainment, was to stalk, stalk means follow करना किसी को, anyone who would play with him, and so when I came to live with grandfather, I became one of the tiger's favorites. जो Timothy Tiger था उसका एक फेवरेट अम्यूजमेंट का मेथड था, मीन्स कि अपने आप को खुश करने का, अपने आप को एंटरटेन करने का उसका एक फेवरेट मेथड था। वो क्या था? वॉज टू स्टॉक एनीवन, किसी का भी पीछा करना, who would play with him, जो भी उसके साथ खेल सकता था उसका पीछा करना। इसीलिए when I came to live with grandfather I became one of the tiger's favourite. इसीलिए जब मैं दादाजी के साथ रहने आया तो मैं Tiger का फेवरेट बन गया, क्योंकि Tiger को अंदाज़ा लग गया था कि मैं उसके साथ खेल सकता हूँ।
With a crafty look in his glittering eyes. Glittering का मतलब है शाइनिंग और क्राफ्टी का मतलब है क्लेवर। वो जब मेरा पीछा किया करता था तो उसकी आंखों में एक क्लेवर सी शाइनिंग हुआ करती थी। And his body crouching. Crouching का मतलब है sitting by bending knees. Knees को बेंड करके बैठने की पोजीशन को क्राउचिंग कहते हैं। He would creep. Creep means move slowly and carefully in order to avoid being heard or noticed. Chupke Chupke जब हम चलते हैं ऐसे जैसे कि किसी को पता ना चले हमारे आने का, सो इसको हम कहते हैं क्रीप। तो Timothy क्रीप किया करता था। Closer and closer to me, मेरे पास और पास, suddenly making a dash for my feet, और फिर फटाक से जंप करके मेरे पैरों के पास पहुंच जाता था। Rolling over on his back and kicking with delight. Delight means happiness, and pretending to bite my ankles. और फिर वो क्या करता था, मेरे पैरों पे जंप कर जाता था, फिर रोल कर रहा होता था अपनी बैक पे, अपनी पीठ पे रोल करने लगता था। एंड किकिंग विद डिलाइट, और खुशी से अपने पैरों को किक किया करता था। And pretending to bite my ankles, और वो ये भी एक्ट किया करता था, ऐसी एक्टिंग करता था जैसे कि वो मेरे एंकल्स को बाइट कर रहा हो, काट रहा हो। He was by this time the size of a full grown retriever. अब उसका साइज़ कितना हो गया था, एक fully grown retriever means dogs की जो एक ब्रीड है उसके साइज़ का हो गया था। And when I took him out for walks, people on the road would give us a wide berth. और जब मैं उससे वॉक पे ले जाया करता था बाहर, तो रोड पे जो कोई भी हमें देखता था वो हमें रास्ता दे दिया करता था, मीन्स डर जाता था और हमारे लिए रास्ता छोड़ दिया करता था। When he pulled hard on his chain, I had difficulty in keeping up with him. और वो क्या करता था, जब मैं उसे वॉक पे ले जाता था तो वो अपनी जो चेन जिससे मैंने उसे बांध रखा होता था उसे वो बहुत ही ज़ोर से खींचा करता था। I had difficulty in keeping up with him, और मेरे लिए मुश्किल हो जाता था ये सिचुएशन मैनेज करना, क्योंकि ऑब्वियसली Tiger बड़ा हो गया था और वो स्ट्रॉन्ग भी हो गया था। His favourite place in the house was the drawing room. घर में उसका फेवरेट प्लेस क्या था? ड्राइंग रूम था। And he would make himself comfortable on the long sofa, और लंबे वाले सोफे पे वो आराम से लेट जाता था। रिक्लाइनिंग, रिक्लाइनिंग का मतलब है लीनिंग और lying back in a relaxed position with the back supported, means अपने बैक को सपोर्ट दे के वो आराम से उस सोफे पे लेट जाया करता था। There with great dignity. Dignity means the state or quality of being worthy or honored, जैसे कि वो कोई बहुत ही इज्जतदार सा इंसान हो या फिर अपने आप को इज्जत देता हुआ वो उस सोफे पे लेट जाता था रिलैक्स्ड पोजीशन में। And snarling, snarling means making aggressive growl at anybody who tried to get him off. अगर वो कोई भी घर का कोई भी मेंबर उसे वहाँ से हटाने की कोशिश करता था तो वो उस पर्सन पे स्नैल करने लगता था, गुर्राने लगता था।
Timothy had clean habits and would scrub his face with his paws exactly like a cat. Timothy की एक हैबिट थी अपने आप को क्लीन रखने की, तो वो कैट्स की तरह ही अपने आप को स्क्रैब किया करता था, अपने फेस को अपने पॉज से, अपने पंजों की हेल्प से स्क्रैच किया करता था, क्लीन किया करता था। He slept at night in the cook's quarters. रात में वो कुक के क्वार्टर्स में सोया करता था and was always delighted at being let out. Let out मतलब release someone from obligation और suspicion by him in the morning. और रात को वो चुपके चुपके जो भी कुछ किया करता था किसी को भी खबर नहीं लगती थी, मीन्स किसी को भी शक नहीं हुआ करता था उस पर। One of these days declared grandmother, एक दिन, उन्हीं दिनों एक दिन, डिक्लेयर्ड ग्रैंड मदर मीन्स दादी ने कहा, इन हर प्रोफेटिक, प्रोफेटिक का मतलब होता है predicting what will happen in the future, अपने प्रोफेटिक मैनर में, ऐसे जैसे कि दादी फ्यूचर बता रही हूँ, उस टोन में उन्होंने कहा, we are going to find Timothy sitting on Mahmood's bed and no sign of the cook except his clothes and shoes. कहती हैं कि एक ऐसा दिन आने वाला है जब हम पाएँगे कि Timothy महमूद के बेड पे बैठा हुआ है और महमूद का कोई भी अता पता नहीं है, बस उसके कपड़े हमें मिलेंगे और शूज़। यहाँ पे ग्रैंड मदर ये कहना चाहती हैं कि एक दिन आने वाला है जिस दिन ये Tiger महमूद को मार डालेगा और उसे भी खा जाएगा। Of course it never came to that, but when Timothy was about six months old, a change came over him. Of course ऐसा कुछ हुआ नहीं, ऐसा दिन नहीं आया कि वो कुक को ही मार डाले और उसे खा जाए, बट जब Timothy सिक्स मंथ्स का हुआ, six months old, a change came over to him, उसके में एक चेंज आया। He grew steadily, steadily means in a regular और इवन मैनर, लेस फ्रेंडली। धीरे धीरे क्या होने लगा कि Timothy लेस फ्रेंडली होने लगा, जितना वो दोस्ती का बिहेवियर रखता था पहले उससे कम होने लगा जब Timothy सिक्स मंथ्स का हो गया। अपनी बात को साबित करने के लिए राइटर कहता है, when out for a walk with me, जब कभी भी मैं Timothy को वॉक पे ले जाया करता था, he would try to steal away to stalk a cat और समवन्स पेट डॉग। Timothy कोशिश किया करता था कि मुझसे बच के वो वहाँ से हट जाए और किसी भी कैट या किसी के पेट डॉग का पीछा करे। Sometimes at night we would hear frenzied. Frenzied का मतलब होता है वाइडली एक्साइटेड और uncontrolled, out of control. Cackling, cackling का मतलब है यहाँ पे loud cry from the poultry house. कभी-कभी रात को क्या होता था, हम सुन सकते थे अनकंट्रोल्ड लाउड क्राई, बहुत ही तेज़ आवाज़ चिल्लाने की, from the poultry house. Poultry house जहाँ पे मुर्गियाँ रखी जाती थी। And in the morning there would be feathers lying all over the veranda. और हम सुबह क्या पाते थे कि हर तरफ वेरांडा में फेदर्स पड़े हुए हैं। इसका क्या मतलब हुआ कि Timothy रात को पोल्ट्री हाउस में जाता था और वहाँ पे कुछ मुर्गियों को मार डालता था और उन्हें खा जाता था।
अब Timothy को ज़्यादा से ज़्यादा चेन रखने की ज़रूरत हो गई थी। राइटर कहता है Timothy had to be chained more often. क्यों? क्योंकि उसका बिहेवियर चेंज हो गया था, वो थोड़ा dangerous हो गया था। And finally when he began to stalk Mahmood about the house with what looked like villainous. और फाइनली हमें ये कैसे कंफर्म हो गया कि वो dangerous हो चुका है, जब हमने ये पाया कि उसने महमूद को, जो हमारा कुक है, उसे स्टॉक करना शुरू कर दिया है, घर में हर तरफ उसका पीछा करना शुरू किया है। With what looked like villainous. Villainous का मतलब है रिलेटिंग टू विकेड और criminal intent. Villainous intent, intent का मतलब है मोटिव या फिर जो मन में इंटेंशन हो, जो थॉट हो, जो विचार हो। जब वो एक विकेट यानी कि गलत इरादे से, इंटेंट को हम इरादा भी कह सकते हैं, जब वो गलत इरादे से महमूद का घर में इधर उधर पीछा करने लगा। Grandfather decided it was time to transfer him to a zoo. Grandfather ने डिसाइड किया कि अब वक्त आ गया है कि Timothy को zoo में ट्रांसफ़र कर दिया जाए, because ये डिफ़िकल्ट हो सकता था, ये dangerous हो सकता था हम सभी के लिए। Reserving a first class compartment for himself and Timothy, no one would share a compartment with them. Grandfather took him to Lucknow, where the zoo authorities were only too glad to receive as a gift a well fed and fairly civilized tiger. Civilized का मतलब है यहाँ पे मैनर्ड। Grandfather ने क्या किया, उन्होंने फर्स्ट क्लास कंपार्टमेंट, ट्रेन की जो फर्स्ट क्लास कंपार्टमेंट होती है उसमें रिजर्वेशन किया फॉर हिमसेल्फ एंड Timothy, अपने लिए और Timothy के लिए। No one would share a compartment with them. Obviously कोई भी किसी Tiger के साथ तो कंपार्टमेंट शेयर करना चाहेगा नहीं। Grandfather took him to Lucknow. Grandfather उसे लखनऊ ले गए, जहाँ पे the zoo authorities were only too glad to receive as a gift. जो zoo अथॉरिटीज़ थी, zoo के लोग थे, कर्मचारी थे, वो बहुत ही खुश हुए एक ऐसा Tiger पाके which was well fed and fairly civilized, जो कि अच्छा खासा खाना खाया हुआ था, इसका मतलब है कि हेल्दी था, एंड फेयरली सिविलाइज्ड और काफ़ी मैनर्ड भी था। वीडियो के फर्स्ट पार्ट में हमने ये जाना कि एक फैमिली को एक Tiger मिलता है जंगल में। कहाँ मिलता है? बनियन ट्री की इंट्रिकेट रूट्स के पीछे वो छुपा होता है, grandfather को मिलता है। और इनिशियली जब वो Tiger लाया जाता है फैमिली में तो वो सबसे बहुत ही फ्रेंडली नेचर शो करता है, बहुत ही अच्छे से रहता है। बट ग्रेजुअली जब वो सिक्स मंथ्स का हो जाता है तब वो थोड़ा खतरा साबित होने लगता है परिवार वालों के लिए। तो फैमिली डिसाइड करती है कि उसे अब zoo में ट्रांसफ़र करने का वक्त आ गया है। इसके बाद क्या होता है, क्या Timothy zoo में ट्रांसफ़र हो जाता है या नहीं होता है, और अगर हो जाता है तो zoo में उसके साथ क्या होता है।
ये सभी जानने के लिए आपको वीडियो का सेकेंड पार्ट देखना होगा, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही मिल जाएगी। और अभी तक अगर आपने English academy चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप वो भी कर लें। That was all for this part. Thank you everybody for watching.